नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। एक बार फिर खास रिपोर्ट लेकर के आप सभी के साथ जुड़ चुकी हूं। देखिए, आज के इस खास रिपोर्ट में अगर हम चर्चा करें तो जहां माहौल एक तरफ ये देखने को मिल रहा है कि सियासत की वजह से बेहद गर्म हो चुका है, वहीं दूसरी तरफ ये देखने को मिल रहा है कि congress में जो बगावती सुर चल रहे थे उस बगावती सुर में थोड़ी थोड़ी कमी आनी शुरू हो गई, यानी कि उस बगावत में थोड़ी ठंडक का जो माहौल है वो देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ghulam nabi azad की और congress के नए कमान अध्यक्ष जो है यहाँ पर mallikarjun kharge की। देखिए, खड़गे की अगर हम बात करें तो खड़गे साफ तौर पर जो यही बात बार-बार बोलते आते नजर आ रहे हैं कि congress में अब वो एक नया चलन शुरू करेंगे, congress में वो नई नीति लागू करेंगे, congress में वो नए दाव पेच खेलेंगे और तमाम लोगों को जो है मनाने बरगलाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। ऐसे में माना यही जा रहा है कि ghulam nabi azad को जो है वो अपने पक्ष में करने में शायद सफल हो सकते हैं, क्योंकि घाटी में अभी भी उनके पास कोई ऑप्शन के तौर पर नहीं है। और सिर्फ घाटी की ही बात क्यों की जाए, देखिए ghulam nabi azad का जो है वहाँ के बाद भी बहुत सारी जगह पर जाए उनका प्रभाव देखने को मिला है। और एक तस्वीर भी आज हमने देखी जिसमें mallikarjun kharge जो है ghulam nabi azad के साथ बेहद ही खिलखिलाते हुए नजर आ रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि दोनों के रिश्ते बेहद मजबूत है और अब तो वो आला कमान की कुर्सी पर भी बैठ गए और जिस आला कमान और जिस आला कमान के बेटे से ghulam nabi azad को दिक्कत थी उनके पास तो कोई बड़ा पद रहा ही नहीं है। ऐसे में ghulam nabi azad की वापसी का जो है यहाँ पर बेहद ही अच्छी तस्वीर दिखाई देती हुई नजर आ रही है। और अगर ऐसा करने में mallikarjun kharge सफल होते हैं तो जाहिर सी बात है कि mallikarjun kharge की बहुत बड़ी जीत होगी, क्योंकि देखिए वो अगर उन तमाम नेताओं को ले आते जिन नेताओं के बलबूते पर पहले congress जो है एक बड़ी खेला करने में यहाँ पर जो है कामयाब रहता था, भाजपाइयों को टक्कर देने में कामयाब रहता था, कहीं ना कहीं उससे पिछड़ चुका है क्योंकि उनके तमाम सेनापति जो है वो चले गए पार्टी छोड़ करके। लेकिन अब उन सेनापति को वापस लाने के बाद क्या congress अपना खेला कर पाएगी, और ये सब कुछ डिपेंड करता है mallikarjun kharge के फैसले और उनके मनाने के तरीके से और आज़ाद के हामी भरने पर। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा खड़गे की एंट्री के बाद क्या यहाँ पर आज़ाद की भी एंट्री होनी बाकी है, क्या आज़ाद एंट्री कर पाएंगे या नहीं, कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।